बॉलिवुड के दिगज अभिनेता इर्फान खान का 29 अप्रेल बुधवार को निधन हो गया अभिनेता इर्फान खान को मंगलवार से पेट के संक्रमन के बाद शहर के एक अस्पताल के ICU में भरती कराया गया था उनके करीबियों ने जानकारी देते हुए बताया कि तेरेपन वर्ष ये अभिनेता को कोकिला बेंधी रुभाई अंबानी अस्पताल में भरती कराया गया था इर्फान खान का 2018 में कैंसर की बिमारी का इलाज भी हुआ था इर्फान खान की 95 वर्ष यमा साइदा बेगम की चार दिन पहले ही जैपुर में मृत्यू हुई थी अभिनेता कोरोना वाइरस से निपटने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के कारण अपनी मा के अंदिम संसकार में भी शामिल नहीं हो पाए थे कैंसर के बिमारी से निजात पाने के बाद 2019 में फिल्मों में वापसी करते हुए अभिनेता ने अंग्रेजी मीडियम फिल्म की शूटिंग की थी आपको बता दें कि अपने कैंसर के बाद से ही इर्फान अपने रूटीन चेक-प के लिए भी कोकिला बेन अस्पताल जाते रहते थे जानकारी के अनुसार अभी इरफान अस्पताल में ही है इर्फान खान हाई ग्रेड नियूरो एंडोक्राइन कैंसर की बिमारी से पीड़ित थे साल 2017 जून के महीने में इस बिमारी का पता चला था इर्फान काम को बीच में ही छोड़ कर अपना विदेश में इलाज करा रहे थे इर्फान ने ना सिर्फ अपने बिमारी की खबर सोशिल मीडिया पर दी थी बलकि समय समय पर उन्होंने और उनके परिवार ने उनकी तबियत से जुड़ी अपडेट्स फैंस के साथ शेयर की थी और मीडिया को शुक्रिया भी आदा किया था कि वो उनका इस कदर से खयाल रख रही है आपको बता दें कि इर्फान खान पिछले दिनों कोरोना वाइरस की वजह से परिशान हो रहे प्रवासी मजदूरों की हालत को लेकर भी काफी परिशान थे इर्फान ने कुछ दिनों पहले ही अपने ट्वीट पर लिखा था कि इस समय प्रवासी मजदूरों के साथ जो हमने किया है उसके प्राइश चित के लिए वो शुक्रवार का वरत रखेंगे दस अपरेल को सुभर 6 बजे से शाम 6 बजे तक इर्फान खान भूखे भी रहे थे लेकिन अब उनके निधन की खबर के साथ पूरा बॉलिवूड इंडस्ट्री शोक में डूब गया है इर्फान खान एक ऐसे बहतरी नभी नेता थे जिन्होंने बॉलिवूड में अपना बहुत बड़ा योगदान दिया था बॉलिवूड इंडस्ट्री के अक्टर्स के साथ साथ उनके तमाम फैंस भी इर्फान खान की मौत के बाद बहुत ज्यादा गमगीन है